नमस्कार, आज हम बात करेंगे उस कद्दावर नेता की जो Uttarakhand में चाहे कांग्रेस में रहे हों या फिर भाजपा में, अपनी बात मनवाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कैबिनेट मंत्री और धामी सरकार में महत्वपूर्ण जिम्मेदारी निभाने वाले मंत्री हरक सिंह रावत की। जी हाँ, जब भी हरक सिंह रावत का नाम आता है तो प्रेशर पॉलिटिक्स ज़रूर आपको याद आ जाती होगी, चाहे वो कांग्रेस में रहे तब की बात की जाए या फिर अभी वर्तमान में भाजपा सरकार में जो संगठन से भरपूर और सुरक्षित कहा, कहा जा सकता है कि सरकार मानी जाती है, क्योंकि भाजपा में ये कहा जा सकता है कि जो संगठन कहता है वही सरकार करती है और संगठन की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी भाजपा में रहती है। लेकिन हरक सिंह रावत एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने भाजपा में तो आए, लेकिन जो उनकी आदतें थी, जो उनकी प्रेशर पॉलिटिक्स वो करते थे, उन्होंने भाजपा में भी नहीं छोड़ी। अब हरक सिंह रावत ये कहा जा रहा है कि प्रेशर पॉलिटिक्स अपनी सीट के लिए कर रहे हैं। अब आप पूछेंगे कौन सी सीट? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं विधानसभा चुनाव की वो सीट जिस सीट से हरक सिंह रावत अब चुनाव लड़ना चाहते हैं। हरक सिंह रावत पहले से ही, यानी कि कहा जा सकता है जब से ही वो राजनीति में आए, उन्होंने लगातार अपनी जो विधानसभाओं की सीटें हैं या कहा जा सकता है विधानसभा जहां से वो चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो सीट पाँच सालों तक अपने पास रखी, लेकिन पाँच साल बाद उन्होंने सीट हमेशा बदली है। उसके पीछे की वजह वो ये भी मानते हैं कि जिस सीट से वो चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचते हैं, अगली बार वो उस सीट से चुनाव नहीं लड़ते हैं। तो इस बार हरक सिंह रावत की जो प्रेशर पॉलिटिक्स है, क्या वो भाजपा में काम आती है उनके, या फिर उनको कोटद्वार से ही चुनाव लड़ना पड़ेगा? लेकिन सूत्रों से ये भी बात निकल कर आ रही है कि Uttarakhand के जो चुनाव प्रभारी हैं प्रहलाद जोशी, उनसे उन्होंने मुलाकात की है और अपनी तीन पसंदीदा सीटों की जिक्र भी उन्होंने उनसे किया है जिनसे वो चुनाव लड़ना चाहते हैं। अब वो सीटें कौन सी होंगी वो भी हम आपको बताते हैं। वो सीट है देहरादून जिले की डोईवाला सीट। डोईवाला सीट काफ़ी हॉट सीट रही है। ये पूछेंगे आप कि क्यों? क्योंकि इस सीट से पूर्व मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंक विधायक बने। उसके बाद त्रिवेंद्र सिंह रावत भी इसी सीट से विधायक हैं और अब इस सीट पर नज़र है हरक सिंह रावत की।
आखिरकार क्या इस सीट में खास है कि सभी जो बड़े नेता हैं वो इस सीट को पसंद करते हैं और इस सीट से ही चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले वो दो और सीटें जिन सीटों पर हरक सिंह रावत की नज़र है वो भी आपको बता दें। एक सीट है केदारनाथ विधानसभा सीट, जहां से अभी वर्तमान में जो विधायक हैं वो कांग्रेस के हैं और उनका नाम है मनोज रावत। लेकिन क्या केदारनाथ सीट उनके लिए सेफ सीट होगी या फिर वो डोईवाला की सीट से चुनाव लड़ना चाहेंगे? लेकिन बड़ी चीज़ ये है कि इन सब के बीच लैंसडाउन वो विधानसभा सीट जहां से हरक सिंह रावत पहले विधायक रह चुके हैं, उस सीट पर भी उनकी नज़र है। लेकिन वो नज़र अपने लिए नहीं बल्कि अपनी पुत्र वधू अनुकृति गुसाई के लिए है। उनको वो तैयारी कर रहे हैं, तैयारी करवा रहे हैं, लेकिन जो वहाँ के विधायक हैं उनसे भी उनकी काफ़ी नाराज़गी इन दिनों चल रही है, क्योंकि उनकी जो पुत्र वधू है अनुकृति गुसाई वो लगातार उस सीट से अपनी तैयारी कर रही है और ज़ोरदार ये कहा जा सकता है कि चुनाव के मैदान में वो भी उतरती हुई नज़र आ रही है। लेकिन हरक सिंह रावत वो बड़ा चेहरा Uttarakhand का जो एक समय में कांग्रेस के मुख्यमंत्री के चेहरे में गिना जाता था, आज वो अपने लिए टिकट मांगते हुए नजर आ रहे हैं। आखिरकार इसकी वजह क्या है और वो कोटद्वार सीट से क्यों चुनाव नहीं लड़ना चाहते, ये भी बताना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। पिछले दिनों आपने देखा होगा कि कैबिनेट बैठक में कोटद्वार मेडिकल कॉलेज का मुद्दा नहीं आने से हरक सिंह रावत, रावत नाराज़ हो गए थे और उन्होंने कैबिनेट छोड़ दी थी और इस्तीफे की भी बात खूब वायरल उनकी होती हुई नजर आई थी। बड़ी चीज़ ये है कि अपनी बात मनाने के लिए वो प्रेशर पॉलिटिक्स करते हुए हमेशा से नज़र आते हैं। हालांकि कई बार मुख्यमंत्री जब त्रिवेंद्र सिंह रावत हुआ करते थे उनसे भी उनकी नोकझोंक हुआ करती थी, लेकिन अब क्योंकि चुनावी मैदान में उन्होंने जाना है, चुनाव नज़दीक है और वो पिछले लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे कि कब उनको कोटद्वार से छुटकारा मिलेगा, कब वो कोटद्वार की विधानसभा सीट को छोड़ेंगे और किसी नई सीट पर अपनी उंगली रखेंगे। लेकिन उंगली उन्होंने तीन सीटों पर रख दी है, ऐसे सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है। लेकिन क्या भाजपा उनको कोटद्वार से चुनाव नहीं लड़वाएगी या फिर उनकी पसंदीदा सीट उनको दी जाएगी, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन इसी बीच एक बड़ी समस्या ये भी है कि क्या हरक सिंह रावत को उनकी पसंदीदा सीट नहीं मिलती है तो वो कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि पिछले दिनों हरक सिंह रावत के कांग्रेस में शामिल होने की बात खूब चर्चाएं पकड़ रही थी। अब समझते हैं कि आखिरकार हरक सिंह रावत हर बार अपनी विधानसभा सीट क्यों बदलते हैं।
उसके पीछे की मुख्य वजह ये है कि ये कहा जाता है कि हरक सिंह रावत किस विधानसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं, ना तो उसके बारे में उस विधानसभा के लोगों को पता होता है, ना कार्यकर्ताओं को पता होता है और ना खुद हरक सिंह रावत को पता होता है कि वो किस विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। लेकिन इतना तय है कि जिस विधानसभा सीट से वो विधायक हैं उस विधानसभा से वो दोबारा चुनाव नहीं लड़ेंगे और वो उन्होंने साबित भी करा है। लेकिन क्या कोटद्वार मेडिकल कॉलेज के लिए जो वो प्रदर्शन करते हुए नजर आए, सरकार के खिलाफ बोलते हुए नजर आए, कैबिनेट में इस्तीफे की बात करते हुए नजर आए, वो मेडिकल कॉलेज मिलने के बावजूद भी हरक सिंह रावत क्यों फिर कोटद्वार से चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं और क्यों हरक सिंह रावत एक बार फिर कोई नई सीट तलाश रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है। और Uttarakhand के लिए ये भी ज़रूरी है कि जो उनका विधायक है, जो उनका प्रतिनिधित्व करेगा उनकी सीट का, उसकी भी एक बड़ी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि उस क्षेत्र की जो समस्याएं हैं, उस क्षेत्र का जो विकास है, वो उस विधायक को करना है और अगली बार उसी मैदान में वो उतरे ताकि पता चले कि उस विधायक ने कितना काम किया, उस मंत्री ने कितना काम किया। लेकिन हरक सिंह रावत एक अलग नेता हैं, एक अलग पहचान रखते हैं और यही वजह है कि वो जो भी सरकार रही, चाहे कांग्रेस की सरकार रही या फिर भाजपा की सरकार रही, वो हमेशा मलाईदार पदों में रहे और लास्ट वक्त पर जब चुनाव होते हैं या तो वो पार्टी बदल देते हैं या फिर वो सीट बदल देते हैं। लेकिन इस बार 2022 के विधानसभा चुनाव में क्या हरक सिंह रावत कोटद्वार से चुनाव लड़ेंगे या फिर उनको भाजपा किसी नई सीट से चुनाव लड़वाती है?